आज हम Level 3 के क्वेश्चन देखेंगे उपसर्ग और प्रत्यय के। चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए, निर्वाह में प्रयुक्त उपसर्ग है, निर्वाह निर होगा। देखिए, निर्वाह शब्द में नीर उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। निर्वाह में कौन से उपसर्ग का प्रयोग है, प्रयोग हुआ है? निर उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। हिंदी में कृत प्रत्ययों की संख्या कितनी है? ये तो मुझे भी नहीं पता, चलिए देखते हैं। हाँ देखिए, वे देखिए 28 दिया है। हिंदी में कृत प्रत्यय, प्रत्ययों की संख्या 28 है। वे प्रत्यय जो धातु में जोड़े जाते हैं कृत प्रत्यय कहलाते हैं। कृत प्रत्यय से बने शब्द कृदंत, कृत प्लस अंत शब्द कहलाते हैं। लेख प्लस अक लेखक, यहाँ अक प्रत्यय है, लेखक कृदंत शब्द है। ठीक है, कृत प्रत्यय से बने शब्द कृत, कृदंत कहलाते हैं। कृत प्रत्ययों की संख्या 28 है। कितनी है? 28 है। चलिए आगे देखते हैं। कृदंत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। क्रिया के साथ जुड़ते हैं। क्रिया या धातु शब्दों के साथ कृत प्रत्यय के जुड़ने से कृदंत या प्रत्यय बनते हैं। चलिए आगे देखते हैं। निम्न पद इक प्रत्यय लगाने से बने हैं, उनमें से कौन सा पद गलत है? दैविक ये सही है, सामाजिक हो गया, भौमिक हो गया, क्षणिक। देखिए, क्षणिक, सामाजिक, दैविक और भौमिक शब्द समाज, देवी और भूमि शब्दों के प्रत्यय जोड़कर जोड़ने से बने हैं। ठीक है, इसलिए ये गलत है, प्रक्षिक गलत है। चलिए आगे देखते हैं। किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है? व्यायाम, अभियोग, अपमान, इनमें से कोई नहीं, सॉरी। चलिए इसमें से कोई नहीं आंसर होगा। किस शब्द की रचना प्रत्यय? अभियोग, व्यायाम, अपमान शब्द क्रमशः अभि, वि, अप उपसर्गों के योग से बने हैं। तो इसमें प्रत्यय पूछा है, ठीक है, तो प्रत्यय है नहीं। चलिए आगे देखते हैं। बेइंसाफी, बेइंसाफी में कौन सा उपसर्ग है?
वे होगा। वे उर्दू का उपसर्ग है। इंसाफी में वे जोड़ देने पर वे इंसाफी हो जाता है। ठीक है, तो आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से उपसर्ग रहित शब्द है। अत्यधिक में है, सुयोग सुरेश होना चाहिए। देखिए, सुरेश शब्द में सुर प्लस ईस संधि से मिलकर बना है। अन्य शब्दों में उपसर्ग लगा हुआ है। इसमें सु लगा हुआ है, इसमें वी लगा है, उसमें अति लगा है। ठीक है, लेकिन इसमें नहीं लगा हुआ। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। बहाव शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? आओ होना चाहिए। बहाव, देखिए, बहाव शब्द में, शब्द आओ प्रत्यय से बना है। चलिए आगे देखते हैं। विज्ञान शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। देखिए, विज्ञान शब्द में उपसर्ग वी है। ठीक है, आगे देखते हैं। चिरायु शब्द में उप, प्रयुक्त उपसर्ग चिरायु, चिर होना चाहिए। देखिए, चिर शब्दांश में उपसर्ग के समान प्रयुक्त होने वाला संस्कृत का अव्यय है। चिरायु शब्द में चिर उपसर्ग लगाकर लगाकर बना है। चलिए क्लियर हो गया। इस तरह हमारे लेवल थ्री के क्वेश्चन समाप्त होते हैं। चलिए आगे देखते हैं।